Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 11 अप्रैल के Current Affairs. इसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे, साथ ही साथ प्रीवियस डे के क्वेश्चन का रिवीजन भी करेंगे। आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। इसके अलावा आपको वीडियो से रिलेटेड मॉक Test देना हो या फिर PDF डाउनलोड करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। शुरुआत करेंगे कल के क्वेश्चंस के रिवीजन से। पहला क्वेश्चन था हमारा कि रवांडा में तुत्सी के खिलाफ उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार पर अंतर्राष्ट्रीय दिवस को संयुक्त राष्ट्र द्वारा कब मनाया जाता है। तो थोड़ा सा पहले आप इसके बारे में जान लीजिए। देखिए, रवांडा में तुत्सी और हुतू इन दो समुदायों को बीच उन्नीस सौ चौरानवे में एक बहुत ही बड़ा नरसंहार हुआ था, जिसमें बताया जाता है कि 100 दिन के अंदर 8 लाख लोगों की मृत्यु हुई थी। और कहा जाता है कि उस टाइम पे ये वहाँ के टोटल पॉपुलेशन का 20% था। तो इस वजह से आगे इस तरह की चीज़ें ना हो और इस तरह के जो मुद्दे होने वाले हों उनके बारे में लोगों को जागरूकता फैलाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने इसको 7 अप्रैल को दिवस के रूप में मनाए जाने की शुरुआत कर दिया है। ठीक, याद रखिएगा 2003 में इस दिवस को मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य की पुलिस ने होम, होम क्वारंटाइन लोगों के लिए रक्षा ऐप विकसित किया है? तो रक्षा ऐप किसने विकसित किया है? यहाँ पे छत्तीसगढ़ ने रक्षा ऐप विकसित किया है। कौन से राज्य की पुलिस है? छत्तीसगढ़, याद रखिएगा। यहाँ पे हरियाणा रॉन्ग है, आपको पढ़ाया गया था कल कि छत्तीसगढ़ ने रक्षा ऐप विकसित किया है, जिसमें हर घंटे एक सेल्फी लेकर के यहाँ पे अपडेट करना होगा। इसके साथ साथ अगर सेल्फी लेकर अपडेट करने पे लोकेशन का पता चल जाएगा और पुलिस उन पे नज़र रख सकेगी। अगला क्वेश्चन हमारा, सरकारी स्वामित्व वाली company H L L life care limited द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए विकसित तीव्र एंटीबॉडी निदान किट का ब्रांड नाम क्या रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है मेक श्योर। ठीक, फिर हमारा कि पूर्व आइस हॉकी खिलाड़ी रोजर सैपो, जिन्हें हॉकी का लेजेंड कहा जाता है, उनका निधन 8 अप्रैल को कोरोना वायरस की वजह से हो गया। ये किस देश से बिलोंग करते हैं? तो ये स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले मनु डिंगमो, जो कि एक सिंगर है, उनका उनकी मृत्यु हुई थी कोविड नाइन्टीन से। इसके अलावा स्पेन की राजकुमारी की मृत्यु हुई थी। इसके अलावा एक शेफ की मृत्यु हुई थी। और अभी यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, आइस हॉकी खिलाड़ी, जो कि पूर्व आइस हॉकी खिलाड़ी थे, इनका निधन हो गया है।
अगला है हमारा, किस राज्य ने बारहवीं क्लास तक के स्कूली बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस चलाने का निर्णय लिया है? तो ऑनलाइन क्लासेस चलाने का निर्णय किसने लिया है? हरियाणा सरकार ने इस क्लास को चलाने का निर्णय लिया है। उसके बाद हमारा कि किसे विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? तो अनुराग श्रीवास्तव को विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता नियुक्त किया गया। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने स्थान लिया है रवीश कुमार का, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा वित्तीय वर्ष 2019 में कुल कितने किलोमीटर राजमार्ग का निर्माण किया गया है? तो 3979, ठीक, इसको याद रखेगा। और किस प्रोजेक्ट के तहत किया गया है? तो भारत माला प्रोजेक्ट के तहत किया गया है, जिसकी लॉन्चिंग कब हुई थी? 2015 में भारत माला परियोजना को लॉन्च किया गया था। फिर हमारा कोविड नाइन्टीन संक्रमण की वजह से किस राज्य के 15 जिलों के कोरोना हॉटस्पॉट सील कर दिए गए हैं? तो उत्तर प्रदेश के 15 जिलों को सील कर दिया गया है। वहाँ पे ना तो कोई जा सकता है, ना तो वहाँ से कोई बाहर आ सकता है। और जिन जिलों को सील किया गया है वहाँ पे कोरोना पॉजिटिव लोगों की संख्या छः प्लस थी, ठीक, तो उनको हॉटस्पॉट घोषित करके उसको कम्प्लीटली सील कर दिया गया। फिर हमारा कि रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन ने किस निजी फर्म के साथ मिलकर के कोविड नाइन्टीन मरीजों का इलाज करने वाले डॉक्टरों और मेडिकल स्टाफ के लिए फेस शील्ड विकसित किया है? तो विप्रो के साथ मिलकर के इस फेस शील्ड को विकसित किया गया है। एंड इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि डीआरडीओ ने सैनिटाइजर, मास्क और बायोशूट तैयार किया था डॉक्टरों के लिए ही, ठीक, जो भी मेडिकल स्टाफ है उनके लिए। अगला हमारा, सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस के संक्रमण की जांच के लिए प्राइवेट लैब और सरकारी लैब द्वारा कितनी फीस लेने का आदेश दिया है? तो शून्य फीस लेने का आदेश दिया गया है इसका। और इसके अलावा आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन के जो भी मरीज होंगे उनको आयुष्मान भारत योजना के तहत मुफ्त में परीक्षण और इलाज दोनों दिया जाएगा। आयुष्मान भारत योजना को कब लॉन्च किया गया था? 14 अप्रैल 2018 को छत्तीसगढ़ के बीजापुर से। और फिर 25 सितंबर को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती होती है, उस दिन इसे पूरे भारत में लॉन्च किया गया है। चलिए बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन भी हमारा बेसिकली रिलेटेड है कोविड नाइन्टीन से, जिसमें यूनाइटेड नेशंस वुमन संगठन ने बताया है कि संपूर्ण विश्व में कोविड नाइन्टीन के कारण महिलाओं के प्रति हिंसा में वृद्धि हुई है। अब इसका क्या मतलब है? मतलब ये है कि जनरली देखा जाए तो अगर हम लोग एनवायरनमेंट की बात करें तो वो ठीक है, लेकिन हिंसा कौन करता है? हिंसा या तो पुरुष करते हैं या तो फिर घर में कामकाज को लेके होता है। तो इस वजह से अब जबकि सब लोग घर में हैं तो यहाँ पे महिलाओं के प्रति हिंसा में वृद्धि हुई है, क्योंकि प्रेशर भी है, एक इकोनॉमिकल प्रेशर भी चल रहा है इस समय, लोगों को फाइनेंशियल प्रेशर ज़्यादा हो रही है, तो इस वजह से इस तरह के कारण चीज़ें हो रही हैं।
अब ये तो यूएन का डेटा हो गया। अब हम लोग पढ़ लेते हैं भारत। तो भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग ने लिंग आधारित हिंसा में पाँच गुना से अधिक की वृद्धि दर्ज की है। ये देखिए हमारा गलत होगा, यहाँ पे कितना है, यहाँ पे तीन गुना है, ठीक है। लिंग आधारित जो हिंसा है उसमें तीन गुने की वृद्धि देखी गई है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, केवल ए सही है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग, जैसे सॉरी तीन गुना नहीं दो गुना की वृद्धि है, ठीक। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। जो राष्ट्रीय नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने लिंग आधारित हिंसा में वृद्धि की बात किया वो कितना है, दो गुना की वृद्धि है। अब कुछ देश ऐसे हैं जैसे अर्जेंटीना हो गया, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, ये कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पे महिलाओं के प्रति हिंसा में वृद्धि हुई है और लगभग नब्बे देशों में इस समय लॉकडाउन है, ठीक। तो वहाँ पे सुरक्षा, स्वास्थ्य और धन की कमी से उत्पन्न तनाव जो है ये हिंसा को बढ़ावा दे रहा है। भारत की अगर हम लोग बात करें एनसीडब्ल्यू, जिसे हम लोग जानते हैं नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इन्होंने बताया कि लिंग आधारित हिंसा कितनी है, दो गुनी से वृद्धि कर रही है। और एक आंकड़ा आया जिसमें बताया गया कि जो मार्च का पहला सप्ताह था, दो से आठ मार्च, उसमें महिलाओं के विरुद्ध हिंसा के एक सौ सोलह मामले सामने आए। वहीं अगर हम लोग मार्च के अंतिम सप्ताह तेईस मार्च से एक अप्रैल की बात करें तो ये डबल से भी ज़्यादा हो गया है, ये दो सौ सत्तावन हो गया है, याद रखिएगा इसको, ठीक। इसके साथ साथ इस अवधि के दौरान बलात्कार अथवा बलात्कार के प्रयास के मामले में भी तेजी से वृद्धि देखी गई है। जो पहले दो थी अब वो बढ़ के कितना हो गया है, तेरह हो गया है। इसके अलावा अगर ऑल ओवर वर्ल्ड की बात कर रहे हैं तो बहुत से देश, जैसे बहुत से देशों में तो चलो हिंसा के लिए कानून है, लेकिन बहुत से ऐसे भी देश हैं जहाँ पे कानून नहीं है। तो एक जो रिपोर्ट बताती है कि प्रत्येक चार में से एक देश में महिलाओं के प्रति हिंसा को रोकने के लिए कोई भी कानून नहीं है, ठीक। अभी ये रिपोर्ट किसने दिया है, ये रिपोर्ट दिया है यूनाइटेड नेशन विमेन ने। तो याद रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इसकी स्थापना कब हुई थी, दो हज़ार दस में हुई थी। और ये संस्था करती क्या है, तो महिलाओं की सुरक्षा, सशक्तिकरण के क्षेत्र में काम करती है। तो चलिए आप बता दीजिए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, पता है आपको, अभी जल्दी ही बीता है, आठ मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में। अगला क्वेश्चन हमारा कि दुनिया के किस शहर से लॉकडाउन छिहत्तर दिन के बाद हटा लिया गया जहां कोरोना वायरस का पहला मामला सामने आया था। तो मैंने आपको बताया था कि जहां पहला मामला आता है और जिस व्यक्ति में आता है उसको क्या कहते हैं, जीरो पेशेंट कहते हैं, ठीक। तो वहाँ की एक महिला के अंदर ये मामला सामने आया था कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव होने का। तो अभी ये कौन सा शहर था, ये था वुहान। मैंने आपको बताया था कि चाइना के वुहान में सबसे पहले कोरोना का मरीज मिला था, ठीक। और उसके बाद तेईस जनवरी को चीन के इस शहर में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया था, जिसके बाद शहर की 11 मिलियन आबादी, जिसे हम लोग एक करोड़ दस लाख लोगों को घर घर में कैद रहने पर मजबूर होना पड़ा। जैसे अभी हमारे यहाँ लॉकडाउन चल रहा है और देखिए चौदह को क्या होता है, उसके बाद लॉकडाउन पोस्टपोन होता है कि नहीं, ठीक। तो यहाँ पे छिहत्तर दिन बाद आठ अप्रैल को आधी रात को लॉकडाउन हटा दिया गया, जिसमें बताया जा रहा है कि तैंतीस सौ लोगों की जान भी गई है और बयासी हजार से ज़्यादा लोग वुहान में कोरोना संक्रमित पाए गए थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इन्होंने कोविड नाइन्टीन एवं भविष्य की चुनौतियों का सामना करने के लिए किस चैलेंज का शुरुआत किया है? तो यहाँ पे समाधान नाम के चैलेंज की शुरुआत की गई है। किसके द्वारा? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि छात्र छात्राओं में नए प्रयोगों एवं नई खोज करने की क्षमता को परखना तथा उस प्रयोग या खोज का परीक्षण करने के लिए एक मजबूत मंच उपलब्ध कराना, ठीक। तो इस चैलेंज में भाग लेने वाले जो छात्र छात्राएं होंगे वो ये ऐसे उपायों की खोज करेंगे जिससे सरकारी एजेंसियां, स्वास्थ्य सेवाओं, अस्पतालों एवं अन्य सेवाओं को असमय आई चुनौतियों का त्वरित समाधान उपलब्ध करवाया जा सके। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहल का नाम क्या है? समाधान। अगला है हमारा कि आई क्यू एयर के डेटा के मुताबिक दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रदूषित स्थानों में भारत के कितने शहर शामिल हैं? तो पहले मैंने जो डेटा आपको दिया था उसमें बताया था कि 2019 का जो डेटा था उसमें 20 भारतीय शहर शामिल थे, लेकिन अब ये संख्या घट गई है और सिर्फ दो भारतीय शहर शामिल हैं किसमें, प्रदूषण की सूची में, अगर दुनिया के शहरों में प्रदूषण की बात करें तो याद रखिएगा कौन कौन से दो शहर हैं, मुंबई है और कोलकाता है, क्योंकि जब से लॉकडाउन हुआ है प्रदूषण के स्तर में काफ़ी ज़्यादा सुधार हो रहा है, नेचर खुद को हील कर रही है, ठीक, याद रखिएगा। और लास्ट ईयर वाला डेटा मैंने आपको बता दिया है कि भारत के चौदह शहर उसमें शामिल थे, ठीक। चलिए नेक्स्ट है हमारा कि केंद्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने और स्वास्थ्य प्रणाली की तैयारी के लिए कितने रकम का इमरजेंसी पैकेज जारी किया है? तो पंद्रह हजार करोड़ का इमरजेंसी पैकेज जारी किया गया है, जिसमें कुछ रकम का यूज़ अभी किया जाएगा, जिसमें सात हजार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का इस्तेमाल अभी होगा और बाकी की जो रकम है सात हजार दो सौ छब्बीस करोड़, इसको साल दो हजार चौबीस तक समय समय पर खर्च किया जाएगा, ठीक, याद रखिएगा। इससे कई राज्यों को आर्थिक मदद मिलने वाली है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में करेंसी चेस्ट स्थापित करने के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, किसके द्वारा? तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। इस समय गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं आरबीआई के गवर्नर। अब आते हैं हम लोग करेंसी चेस्ट है क्या? तो करेंसी चेस्ट वह जगह होती है जहां पर मुद्रा जमा होती है। ये चेस्ट आरबीआई की कैश वितरण के रूप में कार्य करते हैं और आरबीआई को जनता से गंदे नोट और कटे फटे नोट वापस लेने में सक्षम बनाते हैं, याद रखिएगा। आरबीआई ने नई मुद्रा चेस्ट स्थापित करने के लिए एक दिशा निर्देश जारी किया है, जिसमें बताया है कि जमीनी हकीकत यह है कि मुद्रा चेस्ट में एक हज़ार करोड़ रुपए के बैलेंस लिमिट होनी चाहिए, याद रखिएगा। अगला है हमारा कि विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अप्रैल को डॉक्टर हैनीमैन की याद में मनाया जाता है विश्व होम्योपैथी दिवस। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के अधिकाधिक उपयोग के प्रति लोगों को जागरूक करना। यह दिवस होम्योपैथी के संस्थापक जर्मनी के doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है और यह उपचार का दूसरा सबसे व्यापक रूप से इस्तेमाल किए जाने वाला सिस्टम है। अगला क्वेश्चन हमारा कि विजडन ने वर्ष 2020 के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब किस पुरुष को दिया है? तो ये किसको दिया गया है? बेन स्टोक्स को दिया गया है। ठीक, ये कहाँ के प्लेयर हैं? ये इंग्लैंड के प्लेयर हैं और इन्होंने 2019 का जो वर्ल्ड कप था उस टीम में ये ऑलराउंडर थे। ठीक, और पिछले तीन साल से विराट कोहली जीतते आ रहे हैं Wisden leading cricketer of the year का खिताब। 2016, 17, 18 में इनको इस खिताब से नवाजा गया है। इसके साथ साथ विजडन ने पांच क्रिकेटरों का भी ऐलान कर दिया है जो कि इस साल सबसे ज़्यादा रन बनाने या विकेट लेने के मामले में सामने आए। जैसे अगर महिला की बात करें कि नंबर वन पे कौन है, तो एलिस पेरी है नंबर वन पे, और दूसरे पे कौन है? सिमोन हार्मर। अब इसके अलावा कौन कौन है? इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हैं जोफ्रा आर्चर, ऑस्ट्रेलियाई टीम के गेंदबाज है पैट कमिंस, इसके अलावा एक बल्लेबाज है ऑस्ट्रेलियाई मार्नस लाबुशाने, और महिलाओं के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। अगला हमारा कि फोर्ब्स की जारी साल 2020 की सूची में दुनिया का सबसे अरबपति व्यक्ति कौन बना है? तो ये बने हैं जेफ बेजोस, जो कि लगातार तीसरी बार अपने पोजीशन पे बरकरार है। चौंतीसवीं वार्षिक सूची ये जारी की गई है अरबपतियों की फोर्ब्स के द्वारा। ठीक, इनके पास कुल कितनी संपत्ति है? तो 113 बिलियन डॉलर की संपत्ति है जेफ बेजोस के पास। दूसरे नंबर पे कौन है? बिल गेट्स हैं, और तीसरे नंबर पे बर्नार्ड अर्नॉल्ट हैं। ये करते क्या है? ये लग्जरी सामान बनाने वाली कंपनी एलवीएमएच के चेयरमैन और सीईओ हैं। चौथे नंबर पे कौन है? वॉरेन बफेट, जिन्हें दुनिया का सबसे बड़ा इन्वेस्टर माना जाता है। और अब बात आती है कि भारत में कौन है, तो भारत में एज यूजुअल मुकेश अंबानी है, जिन्हें भारत का सबसे अमीर व्यक्ति कहा जाता है। और दुनिया के अरबपतियों की लिस्ट में ये कौन से स्थान पे हैं? सत्रहवें स्थान पे हैं। ठीक, नेक्स्ट है हमारा लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो उड़ीसा बना है देश का पहला राज्य जो कि लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा रहा है। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक हैं। इन्होंने ये भी कहा है कि 30 अप्रैल तक ट्रेन और हवाई सेवा बंद रखने का भी आग्रह किया है।
इसके साथ साथ जो भी राज्य के शैक्षणिक संस्थान हैं इनको 17 जून तक बंद रखने की घोषणा की गई है। राज्यपाल कौन है उड़ीसा के? गणेशी लाल है वहाँ के राज्यपाल। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.